जय हिंद दोस्तों, मैं Ransh Agarwal, bihar police forest, आप सबका हमारे चैनल ranshagarwal2197 पे स्वागत है। दोस्तों आज का मेरा bihar police का सेट नंबर 11 होगा, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में हुआ था। ठीक है, अच्छा, संविधान सभा का प्रथम जो बैठक होता है 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली के पुस्तकालय भवन में होता है। ठीक है, वहाँ पे सबसे बुजुर्ग व्यक्ति डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, इसलिए इनको अस्थायी अध्यक्ष उस दिन के लिए बना दिया जाता है। ठीक है, इसका दूसरा अधिवेशन 11 दिसंबर 1946 को होता है, जहां पर सर्वसम्मति से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा और अंधेरी नगरी नाटक के लेखक कौन है? तो भारत दुर्दशा और अंधेरी नगरी जो नाटक है इसके लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र है। इनको हिंदी साहित्य का, हिंदी का पिता भी कहा जाता है। हिंदी जो सब्जेक्ट होता है उसका पितामह कहा जाता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? कालिदास जो है एक किताब लिखे थे मेघदूत। क्या? मेघदूत। ऐसे बहुत सारे लिखे थे, लेकिन एक मेघदूत के लेखक कौन है? कालिदास है। कौन है? कालिदास है। जयशंकर प्रसाद कामायनी के लेखक है। जयदेव, जयदेव की गीत गोविंद के लेखक है। किसके लेखक है? गीत गोविंद। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है 3 नंबर, कृषि प्रतिवेदन 2019 के अनुसार, कृषि प्रतिवेदन 2019 के अनुसार मक्का का सबसे अधिक, सबसे अधिक दूसरा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सबसे पहले दूसरा उत्पादक राज्य आपका कर्नाटका है। कौन है? कर्नाटक है। तो पहला कौन है? तो मक्का सबसे अधिक आंध्र प्रदेश में होता है, दूसरा का नंबर पे कर्नाटक, तीसरा का नंबर पे आपका राजस्थान में होता है। किस कहाँ होता है? राजस्थान में होता है। ठीक है, तो मक्का सबसे अधिक आंध्र प्रदेश, दूसरा नंबर पे कर्नाटक और तीसरा राजस्थान, ये इसके उत्पादक राज्य है बिहार में, सॉरी भारत में। अच्छा, वर्ल्ड में सबसे अधिक मक्का का उत्पादन यूएसए में होता है। ठीक है, वहाँ पे सुअर को खिलाने के लिए इसका ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन किया जाता है। ठीक है, मक्का एक खरीफ फसल है, लेकिन इसको रबी के फसल में भी इसकी बुआई की जाती है। हमारे यहाँ तो सबसे ज़्यादा रबी की फसल में मक्का को बोया जाता है। ठीक है, जैसे कि अभी गेहूँ बोया है, मक्का भी बोया है। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
अच्छा, मक्का पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। किसके द्वारा लाया गया था? पुर्तगालियों के द्वारा। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु वजन में सबसे हल्की होती है? तो सबसे हल्की धातु लिथियम है। कौन है? लिथियम। हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। तो यानी इसका परमाणु संख्या कितना है? तीन है। क्या है? तीन है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? यानी लिथियम सबसे हल्की धातु, इसकी परमाणु संख्या क्या है? तो तीन है। ठीक है। अच्छा, इसका जो संकेत होता है वो एल आई होता है। ठीक है। अच्छा, सबसे भारी धातु ऑस्मियम है। ठीक है। अच्छा, लिथियम एक क्षारीय धातु, फर्स्ट में इस तरह कीजिएगा, हलीना का रब से फरियाद, तो उसमें आपका आएगा। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, पारा जो है वो एक धातु है जो द्रव अवस्था में रहता है। जनरली धातु सॉलिड में होता है, लेकिन पारा किसमें होता है? द्रव अवस्था में। सीसा जो है ये सबसे बड़ा अपचायक है, चांदी बेस्ट रिफ्लेक्टर होता है। ठीक है, और विद्युत का और मतलब चालक भी नहीं होता है ये। ठीक है, चांदी, सॉरी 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 चांदी जो होता है वो चालक होता है बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा सोना, उसके बाद चांदी। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, टमाटर का लाल रंग होता है। तो टमाटर का जो लाल रंग होता है वो आपका लाइकोपिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? लाइकोपिन के कारण। टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? लाइकोपिन के कारण। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा, गाजर में कैरोटीन होता है। अच्छा, आलू में सोलेनिन होता है, मरचा में कैप्सेथिन होता है, आ, हल्दी में कुरकुमिन होता है। ठीक है, और टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन के कारण होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, प्रकाश का सबसे अच्छा परावर्तक कौन सा, सबसे बेस्ट रिफ्लेक्टर प्रकाश का कौन होता है? तो सबसे बेस्ट रिफ्लेक्टर प्रकाश का रजत होता है। कौन होता है? रजत होता है। ठीक है, आईना होता है उसके पीछे आपका रजत का क्या लगाया जाता है? लेप लगाया जाता है। ठीक है, ये विद्युत धारा का सबसे अधिक सुचालक होता है, बेस्ट कंडक्टर होता है रजत। क्या होता है? बेस्ट कंडक्टर, सुचालक होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? समझ में आ गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, हीरा और ग्रेफाइट है, हीरा और ग्रेफाइट है, तो हीरा और ग्रेफाइट ये कार्बन के अपरूप है। क्या है? कार्बन के अपरूप है। अपरूप का मतलब होता है एक ही तत्व जिसका बहुत सारा रूप हो उसको अपरूप बोलते हैं। तो कार्बन के तीन गो अपरूप मेनली होता है, हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरिन। फुलोरिन होता है वो सी सिक्सटी होता है। क्या होता है? सी सिक्सटी होता है। फुटबॉल के आकार का इसका आकृति होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इसी में है समायबी। क्या? समायबी।
समायवी जो होता है मतलब समायवी वैसे तत्व, वैसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या या जिनका संरचना सूत्र क्या बोलते हैं, जिसका अणुसूत्र समान होता है, वैसे तत्व जिनका अणुसूत्र या अणुसूत्र समान परंतु भौतिक और रासायनिक गुण अलग-अलग होता है उसे समायवी कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं? समायवी आइसोमर्स कहते हैं। जैसे एन ब्यूटेन, एन प्रोपेन, ये सब हो गया। अच्छा, समस्थानिक होता है वैसे तत्व जिनका परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न हो उसे समस्थानिक कहते हैं। एक आता है समभारिक, वैसे तत्व जिनका द्रव्यमान संख्या समान किंतु परमाणु संख्या भिन्न हो उसे समभारिक कहते हैं। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इसका क्या हो जाएगा? कार्बन का अपरूप हीरा और ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। किसकी इकाई है? दूरी की इकाई है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एक प्रकाश वर्ष में, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। एक प्रकाश वर्ष में आपका nine point nine point four six गुने दस के पावर पंद्रह मीटर होता है, दस के पावर पंद्रह मीटर होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा, प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो प्रकाश वर्ष ये तो दूरी की इकाई है, लेकिन ये होता क्या है? तो एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा जितनी दूरी तय की जाती है उसे प्रकाश वर्ष कहते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? और एक प्रकाश वर्ष में नाइन पॉइंट फोर सिक्स दस के पावर पंद्रह मीटर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, आई ओ फोर में, आई ओ फोर में, आई ओ फोर माइनस में आयोडीन की ऑक्सीकरण संख्या क्या है? तो आई का मान लेते हैं, आई ही रहने दीजिए, प्लस ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण संख्या माइनस दो होता है, गुना चार है, इक्वल टू माइनस दिया तो ये माइनस वन हो गया। ठीक है, तो आई प्लस माइनस क्या हो गया? माइनस चार दूनी आठ equal to minus one, I equal to minus one plus आठ इक्वल टू प्लस सात, कितना हो जाएगा? प्लस सात हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ऑक्सीडेशन नंबर इस तरह निकालते हैं हम लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है पारिस्थितिक में जल, परिस्थिति ये क्या होता है? आ, पारिस्थितिक ये क्या होता है यार? परिस्थिति क्या लिखा हुआ है? प्रशीतक, क्या? प्रशीतक, प्रशीतक में जल को ठंडा रखने के लिए उपयोग में ली जाने वाली गैस कौन सी है? तो गैसीय अमोनिया, गैसीय अमोनिया, अमोनिया का सूत्र एन एच थ्री होता है। ठीक है, अच्छा, ये अमोनिया, मिथाइल क्लोराइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन को क्लोरोफ्लोरोकार्बन को फ्रेऑन गैस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फ्रेऑन कहा जाता है, ठीक है। अगर ऑप्शन में अमोनिया नहीं रहता या आपका मिथाइल क्लोराइड नहीं रहता, C H C, C H three C L C F C नहीं रहता, आ सिर्फ फ्रेऑन दिया रहता, तो इसको हम आंसर किस पे मार देते हैं? फ्रेऑन को। ये तीनों गैसों को हम लोग जनरली फ्रेऑन बोलते हैं, ठीक है। सी ओ टू जो होता है ये आपका इसकी मात्रा वायुमंडल में zero point zero three percent है। मीथेन वो आपका सी एन जी का मुख्य घटक होता है। नाइट्रोजन अब हमारे वायुमंडल में सेवेंटी एट प्रतिशत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन, पार्सेक किसका मात्रक है? पार्सेक किसका मात्रक है? तब ये भी पार्सेक जो होता है ये लंबी दूरी का मात्रक होता है। किसका मात्रक होता है? दूरी का। एक पार्सेक में तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष लाइट ईयर होता है, ठीक है। इससे एक प्रकाश वर्ष में आपका कितना हो जाता है? एक प्रकाश वर्ष में नौ पॉइंट फोर सिक्स दस के पाँच पंद्रह मीटर होता है, गुना कर लीजिएगा तो लगभग एक पार्सेक में आपका आ जाएगा तीन सौ आठ गुने तीन सौ आठ गुने दस के पावर सोलह मीटर आ जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, नेत्र का कौन सा भाग उसके अंदर प्रवेश करने वाले प्रकाश को नियंत्रित करता है? तो नेत्र का जो आइरिस होता है, क्या होता है? आइरिस। आइरिस को ही हम लोग क्या बोलते हैं लोग? परितारिका बोलते हैं लोग। क्या बोलते हैं लोग? परितारिका। ये हमारे आँख के अंदर प्रवेश करने वाले प्रकाश को नियंत्रित करता है। हमारा आँख का रंग इसी पे डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, इस आइरिस के मध्य भाग को जो हमारा जो गोला टाइप का जो दिखता है उसको पुतली बोलते हैं। क्या बोलते हैं लोग? पुतली बोलते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉर्निया, हम अगर किसी को आँख डोनेट करते हैं तो कॉर्निया देते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, मनुष्य के कंकाल तंत्र में कितनी अस्थियाँ होती है? तो मनुष्य की कितनी अस्थियाँ होती है, यानी मांस हड्डी, तो हड्डी दो सौ छः गो होता है। कितना होता है? दो सौ छः गो होता है। लेकिन हम जब बच्चे होते हैं तो उस समय हमारे बॉडी में तीन सौ छः हड्डियाँ होती है, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? सबसे बड़ा हड्डी जो होता है वो जांघ में होता है, उसका नाम फीमर है। और सबसे छोटी हड्डी वो कान में होता है, जिसका नाम स्टेप्स है। क्या है? स्टेपिस है। तो इसलिए आप सब हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दीजिएगा, इतना अच्छा से पढ़ाते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से जरूर कीजिए। हमारे चैनल से एक महीना के लिए जुड़ना चाहिए, आपका ये करंट अफेयर्स जी के जी एस इतना बूस्ट कर देंगे ना जी, आपको भी बहुत मज़ा आएगा। ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।